Hello everyone, welcome to Vidhyashri Academy. I hope you are doing well. आज हम पढ़ने वाले हैं MP PATWARI EXAM के लिए और VERG1 VERG1 के लिए सामान्य हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि रोजगार और निर्माण पेपर में आए हुए हैं। ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, विभिन्न एग्जामों में इन क्वेश्चंस में से आने की काफ़ी संभावना है। फर्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि विज्ञान की मुख्यतः कितनी शाखाएं मानी जाती हैं? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। ध्वनि विज्ञान की जो मुख्यतः है वो शाखाएं मानी जाती हैं। जो राइट आंसर होगा वो होगा तीन। तो उच्चारण ध्वनि विज्ञान, प्रसारणिक ध्वनि विज्ञान और श्रावणिक ध्वनि विज्ञान जो है वो ध्वनि विज्ञान की तीन शाखाएं हैं। सेकंड क्वेश्चन है कि भाषा को विश्व निबंधनी किसने कहा है? तो इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं कि भाषा को विश्व निबंधनी कहा है भर्तृहरि ने। भर्तृहरि का संबंध मध्य प्रदेश में कहाँ से है ये आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृत में ध्वनि विज्ञान का पुराना नाम क्या है? तो संस्कृत में ध्वनि विज्ञान का पुराना नाम है शिक्षा शास्त्र या शिक्षा वेदांग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रचना के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तो ये आपने पढ़ा भी होगा कि रचना के आधार पर तीन प्रकार के वाक्य होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य। तो आंसर होगा यहाँ पर answer B is right answer. Next question है कि शैली के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तो शैली के आधार पर जो वाक्य वाक्यों के प्रकार होते हैं, वाक्य चार प्रकार के होते हैं, जिसमें कौन-कौन से प्रकार हैं? तो शिथिल, समीकृत, आवर्तक और उत्साहवर्धक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विसर्ग संधि है। यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, अंतःपुर, पोषण, संहार और संतोष। तो ये तो आप समझ गए होंगे क्योंकि इसी वश में विसर्ग लगी है अंतःपुर में, तो अंतः प्लस पुर जो है वो विसर्ग संधि हो जाएगी। फिर व्यंजन संधि है, व्यंजन संधि किसमें है? तो भवती, उल्लेख, निसार और दुर्दशा। तो व्यंजन संधि कहाँ पर होगी? उल्लेख में होगी। तो ये क्या होगा? उत धन लेख, उल्लेख। तो यहाँ पर व्यंजन संधि होगी। अब नवयुग में, अब मैं आपको आंसर नहीं बताऊंगी, आपको पहले गैस करना है कि आंसर क्या होगा। नवयुवक में समास होगा। नवयुवक में कौन सा समास होगा? कर्मधारय समास, द्विगु समास, बहुव्रीहि समास और द्वंद्व समास। I hope आपने अपना आंसर सोच लिया होगा। जो आंसर होगा वो होगा कर्मधारय समास। नवयुवक में कर्मधारय समास होता है, क्योंकि देखिए जो द्विगु समास है वो तो संख्यावाचक होता है, द्वंद्व समास में और तथा ऐसे शब्द आते हैं, और बहुव्रीहि समास में तृतीय पद प्रधान होता है। तो यहाँ पर आंसर होगा कर्मधारय समास।
क्योंकि कर्म की प्रधानता बताई गई है। प्रतिक्षण में कौन सा समास होगा? तो प्रतिक्षण में कौन सा समास होगा? अव्ययी भाव समास होगा प्रतिक्षण में। आकाश के तारे तोड़ना मुहावरे का अर्थ है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, असंभव काम करना, बहुत अभिमान करना, बहुत सम्मान करना या इनमें से कोई नहीं। तो आकाश के तारे तोड़ने का मतलब होता है असंभव काम करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मक्खियां मारना मुहावरे का क्या अर्थ है? बेकार बैठना, भेद खोलना, भयभीत होना या कामर कायरता दिखाना। तो कई बार बोला जाता है कि कुछ करते नहीं हो, बैठे रहते हो, बेकार बैठे, बेकार बैठ के ऐसे मक्खियां मार रहे हो, तो इसका आंसर होगा बेकार बैठना। गोदान, गोदान के रचनाकार कौन है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा मुंशी प्रेमचंद जो है वो गोदान के रचनाकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कवितावली, कवितावली के रचयिता कौन है? तो हम केवल आंसर आंसर ही डिस्कस करते जाते हैं ताकि वीडियो लंबा ना हो। तो जो कवितावली है इसके रचयिता तुलसीदास जी हैं। आपको तुलसीदास, कबीरदास, रहीम जी सारी रचनाएं याद करनी है। केशवदास, केशव केशवदास को क्या कहा जाता है? तो इनको कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है। रामचंद्रिका, रामचंद्रिका के रचनाकार कौन है? रामचंद्रिका के रचनाकार भी केशवदास जी हैं, जिन्हें कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कामायनी, कामायनी महाकाव्य के रचयिता कौन है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत, डॉक्टर राजकुमार वर्मा या जयशंकर प्रसाद। तो कामायनी, कामायनी एक महाकाव्य है जिसके जो रचनाकार हैं जयशंकर प्रसाद। और आपको चार छायावादी कवियों के नाम भी पूछ सकता है, तो आप इसे जसू मसू कोट से याद कर सकते हैं। जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत, महादेवी वर्मा और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ये चारों जो कवि हैं वो छायावादी कवि हैं और इनके नाम पेपर में पूछे जाते हैं, तो इसको याद कर लीजिएगा। पद्मावत, पद्मावत की रचना किसने की है? कबीरदास जी ने, अग्रदास जी ने, मलिक मोहम्मद जायसी ने या सूरदास जी ने? तो पद्मागत, पद्मावत की रचना की है मलिक मोहम्मद जायसी जी ने, ये भी याद रखिएगा। साहित्य लहरी, साहित्य लहरी के रचयिता कौन है? तो साहित्य लहरी के रचयिता है महान कवि सूरदास जी। मृगनयनी, मृगनयनी के रचयिता बताना है आपको, चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना आंसर सोच लीजिए क्या होगा। मृगनयनी के जो रचयिता हैं वो हैं वृंदावन लाल वर्मा, ये प्रश्न पूछा गया है। भारत दुर्दशा, भारत दुर्दशा के रचयिता कौन है? तो वो कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र। आपने राजा हरिश्चंद्र की कहानी पढ़ी होगी। राजा हरिश्चंद्र जो सत्यवादी थे और जो सत्य बोलता है उसको क्या है, उसको संकट झेलने पड़ते हैं, तो एक तरीके से उसकी दशा बिगड़ जाती है या कभी-कभी उसको दुर्दशा, ऐसा कुछ रिलेट कर लीजिए आप कि भारत दुर्दशा के जो कौन है रचयिता हैं वो भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं।
उसने कहा था, इसके रचनाकार कौन है? उसने कहा था कि रचनाकार हैं चंद्रधर्मा शर, चंद्रधर शर्मा गुलेरी। तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी हैं, उसने कहा था कि रचनाकार हैं, इसको याद रखिएगा। शेखर एक जीवनी, ये इसके रचनाकार कौन है? तो शेखर एक जीवनी, क्वेश्चन मार्क लगा है, तो अब हमें तो पता नहीं है कि इसके रचनाकार कौन है, तो इसका आंसर होगा अज्ञेय। जो अज्ञेय हैं वो शेखर एक जीवनी के रचनाकार हैं। चंद्रकांता संतति, चंद्रकांता संतति किसने लिखी है? देवकी नंदन खत्री जी ने चंद्रिका संतति लिखी है। रामायण, अब ये तो सबसे इजी क्वेश्चन होगा, रामायण के रचयिता बताना है यहाँ पर, तो वाल्मीकि आंसर होना चाहिए। जो वाल्मीकि जी हैं उन्होंने रामायण लिखी है। भारत मित्र का प्रकाशन कहाँ से होता है? बनारस, प्रयाग, लाहौर या कलकत्ता? तो भारत मित्र का जो प्रकाशन है वो होता है कलकत्ता से। प्रज्ञा हितैषी के संपादक कौन है? तो प्रज्ञा हितैषी के संपादक हैं राजा लक्ष्मण, याद रखिएगा ये। हिंदी प्रदीप पत्रिका का प्रकाशन किस सन से प्रारंभ हुआ है? तो 1877 से। हिंदी प्रदीप पत्रिका, तो प्रदीप पत्रिका साथ साथ प्रकाशित होंगी हिंदी प्रदीप पत्रिका, तो साथ साथ मतलब 1877 में इसका प्रकाशन हुआ है। मर्यादा पत्रिका का प्रकाशन कब हुआ है? तो 1909 में हुआ है। जो महत्वपूर्ण पत्रिकाएं हैं उनको बस याद कर लीजिएगा। चांद पत्रिका का प्रकाशन कब हुआ है? तो 1920 में हुआ है। अब हमने क्या क्या याद किया? तो मर्यादा, सबसे पहले हमने पढ़ा था हिंदी प्रदीप पत्रिका, तो हिंदी की पत्रिका है और साथ साथ प्रकाशन हो रहा है, तो प्रदीप पत्रिका याद रखिए 1877। इसके बाद हमने याद किया मर्यादा। मर्यादा तो हमेशा बोला जाता है मर्यादा को नहीं तोड़ना है, नो नो नो, मतलब 1909, ऐसा कुछ आप याद कर सकते हैं। फिर चांद पत्रिका, चांद पत्रिका का प्रकाशन, तो मर्यादा जब टूटेगी नहीं तो कैसे होंगे? चांद जैसी पवित्रता रहेगी, सुंदरता रहेगी, मतलब 1920। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। फिर बांग्ला भाषा में रचित रामकथा का नाम क्या है? तो बांग्ला भाषा में जो रचित रामकथा है उसका नाम है कृतिवासी रामायण। कृत, आप जानते होंगे कि जो रामायण है वो कई भाषाओं में लिखी गई है, रामायण के कई रूप हैं, तो जो बांग्ला भाषा में है वो है कृतिवासी रामायण। कुछ क्वेश्चंस और बचे हुए हैं। गीतावली के रचयिता कौन है? तो गीतावली के रचयिता कौन है? तुलसीदास जी। तुलसीदास जी गीतावली के रचयिता हैं। साहित्य लहरी के रचयिता हमने क्या डिस्कस किया था? सूरदास जी। साहित्य अकेदमी में पुरस्कृत रचना है, चार रचनाएं दी गई हैं, इनमें जो साहित्य लहरी में साहित्य अकेदमी से पुरस्कृत पुरस्कृत रचना है वो है मुझे चांद चाहिए। जो मुझे चांद चाहिए रचना, उसको लिए साहित्य अकेदमी पुरस्कार मिल चुका है।
निम्नलिखित में से कौन सी रचना ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित रचना है चिदम्बरा। कामायनी, कामायनी के रचयिता कौन है? अभी हमने डिस्कस किया था, जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद जी ने कामायनी की रचना की थी। और यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि ज्ञानपीठ आविष्कार कब से शुरू हुआ है, ज्ञानपीठ पुरस्कार कब से शुरू हुआ है, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। रामधारी सिंह दिनकर को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना के लिए प्राप्त हुआ था? तो वो रचना थी उर्वशी। उर्वशी काफ़ी प्रसिद्ध रचना है रामधारी सिंह दिनकर जी की। अगर आपको कभी मौका मिले तो इसको जरूर पढ़िएगा। भाषा का विकास होता है बोलियों के द्वारा, ध्वनि के द्वारा, जनसाधारण के माध्यम से या मानवीय भावों के विचारों से। जो यहाँ पर राइट आंसर होगा वो होगा भाषा का विकास बोलियों के द्वारा होता है। अलग अलग प्रकार की क्षेत्रीय बोलियां होती हैं, जैसे बुंदेलखंड में बुंदेलखंडी बोली जाती है, छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ी बोली जाती है। फिर इन्हीं बोलियों को मिला के क्या होता है, भाषा क्रमबद्ध रूप से विकसित होती जाती है। बोलियां क्या हैं? लिखित स्वरूप, अलिखित स्वरूप, आ और बा दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो राइट आंसर होगा वो होगा लिखित और अलिखित स्वरूप। बोलियों को हम लिखते भी हैं और बोलते भी हैं, तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा ए और बी बोथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नागरिकता एवं एकता को संबद्ध किया जाता है, इसे किसके माध्यम से और ज़्यादा घनिष्ठ बनाया जा सकता है? तो जाति के द्वारा, धर्म के द्वारा, सरकार के द्वारा या मातृभाषा के द्वारा। तो अभी हम क्या डिस्कस कर रहे हैं, मातृभाषा के प्रश्न डिस्कस कर रहे हैं। और नागरिकता और एकता को संबद्ध हम कर सकते हैं किसके द्वारा, मातृभाषा के द्वारा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा मातृभाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मातृभाषा का संकुचित अर्थ है। तो नाम से समझ में आ रहा है मातृभाषा, मातृभाषा का संकुचित अर्थ मतलब एक तरीके से जो इसका नैरो मीनिंग निकाला जाता है वो है माता की भाषा। लेकिन क्या केवल माता की भाषा को मातृभाषा कहा जाता है? तो ऐसा नहीं है। जैसे आपने सुना होगा कि हिंदी हमारी मातृभाषा है, तो ऐसा तो नहीं है कि केवल हमारी मम्मी ही हिंदी बोलती हैं। इसलिए बोला गया है यहाँ पर जो संकुचित अर्थ है मातृभाषा का, माता की भाषा। मातृ बोली और मातृभाषा है एक ही शब्द है, विपरीत शब्द हैं, समानार्थी शब्द हैं या पृथक पृथक शब्द हैं। तो क्या मातृबोली और मातृभाषा एक ही शब्द हैं? राइट आंसर जो होगा पृथक पृथक शब्द हैं। मातृ बोली अलग होती है और मातृभाषा अलग होती है। बोली जो होती है वो क्षेत्रीयता को प्रदर्शित करती है, लेकिन जो भाषा होती है वो बृहद क्षेत्र में बोली जाती है। भाषा का निर्माण होता है शब्दों, शब्द चित्रों से, व्यवहारिक व्यवहारिक वाक्यों से, ध्वनि प्रतीकों से या भाव व्यंजनों से। तो जो भाषा का निर्माण होता है वो कैसे होता है? वो ध्वनि प्रतीकों के माध्यम से भाषा का निर्माण होता है। जैसे हम पहले वर्ण सीखते हैं, आबासा सीखते हैं, फिर धीरे धीरे मिला के हम किस तरीके से अक्षर का निर्माण करते हैं, फिर वाक्य का निर्माण करते हैं और फिर पूरी भाषा का विकास होता है।
जननी जन्मभूमिश्च स्वर्ग से महान है को संबंध किया जा सकता है, किससे किया जा सकता है? मातृभाषा से, जापानी भाषा से, भारतीय भाषाओं से या अरबी भाषा से। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा मातृभाषा से। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा प्राचीन तक है? तो यहाँ पर अपभ्रंश, प्राकृतिक, वैदिक संस्कृत या संस्कृत। तो जो आंसर होगा वो होगा वैदिक संस्कृत जो है वो प्राचीन प्राचीन तक भाषा है। हिंदी भाषा की उत्पत्ति किस अपभ्रंश से हुई है? तो ये प्रश्न काफ़ी एग्जाम में पूछा गया है। जो शेर शूरसेनी अप अपभ्रंश होता है उससे हिंदी भाषा की उत्पत्ति मानी जाती है। निम्नलिखित में से कौन सी भारतो भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है? यहाँ पर याद रखिएगा नहीं है पूछा गया है। तो भारोपीय परिवार की भाषा कौन सी नहीं है? गुजराती, हिंदी, तेलुगु या मराठी। I hope आपने अपना आंसर सोच लिया होगा। जो राइट आंसर होगा वो होगा तेलुगु। तेलुगु जो है वो भारपू भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है। शुद्ध शुद्ध वर्तनी का यहाँ पर चयन करना है। अनुक्रम अनुक्रम चारों वर्तनी दी गई हैं, आपको अपना सही आंसर बनाना है कि जो राइट आंसर है वो क्या होगा, वो होगा अनुक्रम। अनुक्रम कुछ इस तरीके से लिखा जाएगा। फिर यहाँ पर कुछ अशुद्धियाँ दी गई हैं कि शारीरिक किस तरीके से, तरीके से लिखा जाएगा, तो ये आप देख लीजिएगा पीडीएफ से। शुद्ध वर्तनी बताना है यहाँ पर। वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द सही है? ज्योत्सना, इस तरीके से आपसे पूछे जा सकते हैं। चार चार में से एक सही दिया जाएगा, ज्योत्सना इस तरीके से लिखा जाएगा। देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ है? ब्राह्मी लिपि से। याद रखिएगा देवनागरी लिपि ब्राह्मी लिपि से ही विकसित हुई है। रीवा सतना की बोली का क्या नाम है? तो रीवा सतना की बोली बघेली है। जो लोग रीवा सतना साइड के हैं वो बखूबी बघेली बोली से परिचित होंगे। मैथिली किस हिंदी प्रदेश की बोली है? तो जो बिहार है वो फेमस है, वहाँ पर आपने देखा होगा मिथिला मखाना, मिथिला मखाना को भी जीआई टैग मिला है। तो जो मैथिली बोली है उसका संबंध कहाँ से है? उसका संबंध बिहार से है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे हिंदी विषय से रिलेटेड। I hope आपके लिए ये प्रश्न महत्वपूर्ण साबित होंगे और इसको आप बस एक से दो बार सुन लेंगे तो आपको ये प्रश्न डेफिनेटली याद याद हो जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो please like, share and subscribe. Thank you so much. पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।